जो है इक्विपमेंट चेक करने के लिए आपको सीरीज कनेक्शन का जो bulb होता है, मतलब सीरीज कनेक्शन जो होता है उसको ज़रूरत होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सीरीज कनेक्शन बनाया है। इससे जो है आप कोई भी electronics कंपोनेंट है उसको चेक कर पाओगे। सीरीज bulb या सीरीज लाइट बनाने के लिए आपको क्या क्या चाहिए, आपको चाहिए इस तरह का एक फीमेल और मेल सॉकेट, ठीक है, और इस तरह का एक bulb का सॉकेट, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे bulb भी चाहिए, एक हंड्रेड वाट का bulb इसमें यूज़ होता है। इसमें कोई भी LED वगैरह कुछ भी यूज़ नहीं होता, आपको इसमें हंड्रेड वाट का bulb ही डालना है, ठीक है। electronics का जितना भी काम होता है वो सीरीज लाइट के बिना जो है वो अधूरा है, क्योंकि सीरीज लाइट जो है वो चेकिंग के लिए होता है। कोई कंपोनेंट अगर ख़राब होगा तो सीरीज लाइट क्या करेगा, वो bulb जो है उसको जला देगा, ठीक है, तो ऑन कर देगा। लेकिन इससे क्या होता है, आपका जो सर्किट होता है या आप उसमें शॉर्ट होगा तो ये ख़राब नहीं होगा, मतलब वो जलेगा नहीं या आपका एमसीबी भी नहीं गिरेगा। देख सकते हैं मैंने इस तरह से यहाँ पे ये सॉकेट रखा है मेल वाला, यहाँ पे ये bulb वाला और यहाँ पे आपका ये फीमेल वाला, ठीक है। तो इसका जो डायग्राम है वो कुछ इस तरह का ही है, ठीक है। तो यहाँ पे कैसे होगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो एक कनेक्शन है वो bulb में जाएगा डायरेक्ट, और यहाँ का एक कनेक्शन जो है इसमें आएगा और दूसरा कनेक्शन यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ही कनेक्शन ईजी है। तो यहाँ पे चलिए कनेक्शन जो है वो फटाफट से कर लेते हैं। और दोस्तों सीरीज bulb जो है वो आपको यूज़ करना ही है, नहीं तो आपका जो है इलेक्ट्रिक शॉक भी लग सकता है, बहुत प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो मेल होता है फीमेल होता है उस सॉकेट में एक स्क्रू होता है। तो यहाँ पे जितना भी स्क्रू होगा आपको पहले खोल लेना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे जो स्क्रू था उसको खोल लिया है। अभी जो है आपको क्या करना है, अभी आपको यहाँ पे एक कनेक्टर में यहाँ पे जो है आपको वायर लगाना है, ठीक है। तो ये जो वायर है ये आपका डायरेक्ट जो है होल्डर में जाएगा, क्योंकि होल्डर के bulb के साथ ये कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों सीरीज bulb से जो है जितना भी electronics का कंपोनेंट अगर चेक करोगे, अगर उसमें शॉर्ट मिलेगा तो आपका bulb जो है वो ग्लो होने लगता है। और आपका जो कंपोनेंट होता है, मान लीजिए कंपोनेंट जो है ख़राब नहीं है, लेकिन अगर आप डायरेक्ट में दोगे तो ये ख़राब हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे आपको एक वायर डालना है और यहाँ पे फिर से आपको जो है दूसरा भी वायर डालना है, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से आपको दोनों वायर डालना है, बाद में आप वायर जो है वो नहीं डाल सकते। तो यहाँ पे पहले से मैं वायर को डाल देता हूँ। तो कनेक्शन मैंने पहले बता दिया था। यहाँ पे देख सकते हैं ये पीला वाला वायर जो है वो डायरेक्ट होल्डर में जाएगा, तो यहाँ पे ये पीले वाला वायर जो है वो डायरेक्ट यहाँ पे होल्डर में जाएगा, ठीक है, कट होगा, ठीक है। तो ये बनाना बहुत ही ईजी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसमें लगा दिया, ठीक है। दूसरा जो वायर आपका यहाँ पर आया है देख सकते हैं होल्डर से, ये वाला, ठीक है, ये वाला ग्रीन कलर का वायर, इसमें भी आपको जो है ये वाला वायर लगा देना है। तो यहाँ पे दोनों वायर लगाने पर आपका यहाँ पर जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो जाता है। इसे बनाना बहुत ही ईजी है दोस्तों, और जितना भी electronics का काम है आप इसके बिना नहीं कर सकते, इससे जो है सेफ्टी बन जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा यहाँ पर ये वाला पोजीशन जो है वो बन के रेडी हो चुका है, ठीक है। तो ये कंप्लीट हो गया है। तो अभी जो है कुछ लूपिंग जो है वो इस तरह से दिखेगा। तो यहाँ पे हमारा bulb जो है अभी यहाँ पे होल्डर का कनेक्शन बन चुका है। अभी दूसरा कनेक्शन जो है वो कुछ इस तरह से बनेगा, ठीक है। तो ये वाला कनेक्शन यहाँ पे जाएगा। तो यहाँ पर भी थोड़ा सा आपको जो है पैच को ढीला करना है और यहाँ पर भी आपको ये वाला वायर लगा लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों वायर लग चुका है। ये सॉकेट जहाँ से आपने खोला था वहाँ पर आपको फिर से फिक्स कर देना है। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने सॉकेट को खोला था, अभी जो है इस तरह से फिर से हम बंद कर देंगे, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे मेल वाला जो कनेक्शन है, मतलब मेल वाला जो सॉकेट है, इसका कनेक्शन जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे इसको प्याज जो है उसको आपको धीरे धीरे कसना है और यहाँ पे ये भी ध्यान रखना है ताकि यहाँ पे टाइट जो है वो अच्छे से हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अच्छे से टाइट दे दिया है। अभी आपका दोनों वायर बाकी है, ये वाला, ठीक है, ये वाला दोनों वायर बाकी है। तो यहाँ पे दोनों वायर को जो है आपको थोड़ा थोड़ा करके छील लेना है, क्योंकि ये भी जो है ये आपका फीमेल वायर में कनेक्ट होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोनों वायर को मैंने थोड़ा थोड़ा करके छील लिया है, ठीक है। बहुत ही आसान है दोस्तों ये जो सीरीज लाइन है इसको बनाना। इसमें आपका जो है हंड्रेड वाट का bulb इस्तेमाल करना है, दूसरा कोई भी LED bulb series bulb में यूज़ नहीं होता। आप चाहो तो टू हंड्रेड जो होता है वाट का bulb भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन कांच का bulb होता है। सीरीज लाइन में जो है आपका मैक्सिमम जितना भी कनेक्शन होगा वो आपका कांच के bulb में होगा। नॉर्मल जो है LED या कोई भी bulb नहीं चलेगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर वायर लगाने की जगह है, तो यहाँ पर भी आपको जो है वायर डाल देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक कनेक्शन का जो है वायर मैंने डाल दिया है, जो एक कनेक्शन आपका bulb से आएगा और दूसरा जो कनेक्शन है वो फीमेल कनेक्टर से आएगा। तो यहाँ पे bulb में bulb का जो कनेक्टर है वो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसमें सेट कर दिया है, ठीक है। अभी जो है यहाँ पे मेल कनेक्टर वो यहाँ से है, तो मेल कनेक्टर में भी आपको फीमेल के साथ कनेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे ये बनाना बहुत ही ईजी है। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों फीमेल कनेक्टर में जो है दोनों वायर मैंने अच्छे से जोड़ दिया है, ठीक है। सेट कर देना है, तो यहाँ पे मैं इसको सेट कर देता हूँ एक, और यहाँ पे ये दूसरा वाला, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इस तरह से यहाँ पे इसे सेट कर देना है, ठीक है। तो ऊपर से जो है ये ढक्कन था, ये ढक्कन को भी आपको लॉक कर देना है ताकि वायर जो है वो बिल्कुल बीच में रहे। तो यहाँ पे वायर को आपको बिल्कुल प्रॉपर जगह पे रखना होगा। पीछे का यहाँ पे देख सकते हैं एक सपोर्टिंग नट होता है और यहाँ पर यहाँ पर एक भी यहाँ पे स्क्रू होता है, ठीक है। नट और स्क्रू दोनों ही होता है यहाँ पे। तो यहाँ पे अच्छे से यहाँ पे हमारा पैच को कस दिया। अभी जो है हमारा सीरीज लाइन जो है वो रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सीरीज लाइन हमारा रेडी हो चुका है। तो अभी जो है पहले आपको बीच में एक जो है सेलो टेप लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे सेलो टेप हो या ब्लैक टेप हो, कोई भी टेप आप इसमें लगा सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे ये वाला जो पॉइंट है देख सकते हैं बीच वाला, जिसके साथ जो है आपका कनेक्टर चलेगा। तो यहाँ पे भी आपको एक जो है टेप अच्छे से यहाँ पे लगा देना है, ठीक है। जितना आपका यहाँ पे टेप लगेगा उसको आपको यहाँ पे लगाना है ताकि अच्छे से जो है यहाँ पे सेटिंग जो है वो हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर भी मैंने अच्छे से यहाँ पे टेप कस दिया है। है अभी यहाँ पे आपको जो है मेल कनेक्टर यहाँ पे डालना है। अब यहाँ पे एक आपको हंड्रेड वाट का bulb डालना है। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने हंड्रेड वाट का एक bulb यूज़ किया है।
अभी यहाँ पे एक कनेक्टर जो है आपको डालना है। कोई भी कनेक्टर आप इसमें डाल के जो है इसमें चेक कर सकते हैं। मेन लाइन जो है आपको इससे ही वाया करना होगा। कोई भी चीज़ आपको चेक करना है तो इसमें आपको कनेक्टर पहले डालना है, ठीक है। डाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे डाल दिया है। तो अभी जितना भी चेकिंग करना है वो आपको इसमें करना है, ठीक है। तो मान लीजिए आपका कोई भी कंपोनेंट अगर ख़राब होगा, मान लीजिए आपका कोई भी कंपोनेंट अगर आपका शॉर्ट होगा, उसमें शॉर्ट मान लीजिए यहाँ पे ये शॉर्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे इसमें लगाता हूँ तो देखिए यहाँ पे ये शॉर्ट हो रहा है। तो यहाँ पे LED मतलब यहाँ पे जो हमारा हंड्रेड वाट का bulb है वो जलने लगता है, ठीक है। तो जब भी आपको कोई भी चेकिंग करना है वो आपको सीरीज लाइन में इस तरह से ही करना करना है, ठीक है। तो यहाँ पे इसे चेक करना बहुत ईजी है, देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको इस तरह से चेक कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप जितना भी आपका LED होगा, जितना भी bulb होगा, जितना भी ट्यूबलाइट होगा, कोई भी आपका electronics का कंपोनेंट अगर आपको लग रहा है वो ख़राब है तो आपको चेक करना है। तो यहाँ पे मान लीजिए मेरे पास एक छोटा सा ड्राइवर है, देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह का ड्राइवर, अगर इसमें शॉर्टेज होगा या कोई भी शॉर्टेज होगा तो यहाँ पे मैं देखिए यहाँ पे ये शॉर्टेज है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे LED जल रहा है, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप यहाँ पे शॉर्टेज को चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये इस तरह से आपको चेक करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका इन यहाँ पे इनपुट है, तो यहाँ पे मैं इनपुट देता हूँ तो देखिए यहाँ पे ये शॉर्ट है, मतलब ये bulb जो है, मतलब ये bulb का जो ड्राइवर है ये आपका शॉर्ट है। तो इस तरह से जो है आपको सीरीज कनेक्शन करना है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।